हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है CODE4EDUCATION में। ये है React JS का पार्ट नंबर 33 गाइस। इसके अंदर हम देखेंगे आपका Bootstrap Table को कि किस तरीके से Bootstrap, जो React Bootstrap हमने देखी थी, उसको किस तरीके से आप यूज कर सकते हैं। जैसे कि उसके बहुत सारे कंपोनेंट्स मैंने आपको बताए थे, तो बटन का मैंने एग्जांपल दिया था आपको, अलर्ट का दिया था। इस वाली वीडियो के अंदर हम Table देखेंगे कि Table को आपको मैप जो फंक्शन मैंने सिखाया है उसके साथ में कैसे यूज करना चाहिए Table को, theory and practical guys. And जैसे कि मैंने आपको हर एक वीडियो में बताया गाइस, ये React JS Tutorial की सीरीज चल रही है। अगर आपकी कोई भी वीडियो मिस हो जाती है तो प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहां जाके आप मेरी वीडियो देख सकते हैं। एंड आपको मेरी किसी वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट होता है तो कमेंट करके अपने डाउट को आप पूछ भी सकते हैं। सारे सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म के लिंक्स भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जाएं एंड फॉलो कर लें। चलिए यहाँ पे चलते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिखा है what is a Bootstrap Table. जैसे कि मैंने आपको रिकमेंड करा था कि जिस किसी को भी Bootstrap नहीं आता वो मेरी प्लेलिस्ट पे जाके Bootstrap देख सकता है, वहां पे Bootstrap 5 और Bootstrap 5 के सारे प्रोजेक्ट्स, जिससे कि आपको Bootstrap और अच्छे तरीके से आ जाए। ओके, फिर भी मैं यहाँ पे छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूं। तो यहाँ पे मैंने इंट्रोडक्शन रखा है आपका Bootstrap Table का। Bootstrap 5 is the latest version of the popular front end framework Bootstrap. Okay, it is an open source toolkit used to build responsive mobile first web application and websites. One of the fundamental components provided by Bootstrap in the table. Okay, यहाँ पे मैंने मेंशन करा है आपका जो Bootstrap है उसका लेटेस्ट वर्जन है आपका 5.3, जो कि मैंने अभी लेटेस्ट एक वीडियो भी बनाई थी उसके ऊपर, जो कि आपका पॉपुलर है front-end framework के अंदर, जो कि सीएसएस का framework है ये एक, जिसको यूज करा जाता है आपका मोबाइल responsive के लिए। आपका वेब एप्लीकेशन जल्दी से जल्दी कम से कम टाइम में आप कैसे डिजाइन कर सकते हैं बिना किसी डीप नॉलेज सीएसएस के, ठीक है। तो वो आपको यहाँ पे हेल्प करता है और कंपोनेंट्स भी हैं इसके। एंड नेक्स्ट यहाँ पे पैराग्राफ में मैंने मेंशन करा है आपका a Bootstrap 5 table enhanced version of HTML table element that comes with predefined style and interactive features. It allows you to display table data in structure and visualize appealing format. Bootstrap tables are designed to responsive and work seamless across various devices, making them ideal for modern web development. तो इस पैराग्राफ में मैंने मेंशन करा है जो आपका नॉर्मल HTML का Table होता है उसके बदले यहाँ पे Bootstrap हमें क्या देता है, प्री डिफाइंड स्टाइलिंग, इंटरैक्टिव चीजें मिलती हैं, वहां पे फीचर्स मिलते हैं, शॉर्टकट्स मिलती हैं कि वहां पे बस क्लास को यूज कर लो और आपकी Table रेडी हो जाएगी, जो कि आपके एक मॉडर्न वेब डेवलपमेंट का पार्ट है। ओके, अब इस चीज को यूज कैसे करते हैं React Bootstrap के Table को, चलिए यहाँ चलते हैं सबसे पहले अपने एडिटर पे, और एडिटर पे आपको मैं एग्जांपल देता हूं गाइस। सो गाइस, एडिटर पे आने के बाद में सबसे पहले मैं हमारे पास में यहाँ पे एक फाइल होने वाली है app.js, इसी के अंदर हम यहाँ पे प्रैक्टिकल करेंगे अपनी React Bootstrap Table को, और जो आउटपुट मिलेगा वो यहाँ पे मिलेगा हमें। ओके, उससे पहले सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे नॉर्मल Table कैसे बनती है वो मैं आपको पहले बता देता हूं, और आप में से जितने भी नए लोग हैं उनको एक चीज मैं दिखा देता हूं। यूट्यूब पे आना है, यूट्यूब पे आने के बाद में सबसे पहले आपको CODE4EDUCATION मिलेगा, यहाँ पे सर्च कर लेना है, ठीक है। सर्च करने के बाद में प्लेलिस्ट में आना है, प्लेलिस्ट में आने के बाद में आप यहाँ पे देखेंगे रिएक्ट से लाइफ साइकिल मेथड, रिएक्ट के प्रोजेक्ट, रिएक्ट का जो आपका ये कोर्स चल रहा है, जावास्क्रिप्ट इंटरव्यू, एडवांस जावास्क्रिप्ट, portfolio, basic JavaScript and यहाँ पे आपको मिलेगा Bootstrap 5 का ट्यूटोरियल। इस ट्यूटोरियल को आप जितना ज्यादा हो सके उतने ज्यादा वीडियोस देख लें और जो प्रोजेक्ट मैंने करवाए हैं यहाँ पे Bootstrap 5 के ये भी कर लें, जिससे कि आपको एक Bootstrap 5 का जो लेटेस्ट वर्जन है उसकी अंडरस्टैंडिंग हो सके और किस तरीके से आप कस्टमाइज कर सकते हैं Bootstrap को उसकी भी नॉलेज हो सके। उसके अलावा मैं यहाँ पे कोशिश करूंगा जितने ज्यादा टॉपिक्स कवर कर सकूं मैं Bootstrap के, वो तो मैं करूंगा ही। ओके, तो वापस चलते हैं यहाँ पे। सबसे पहले मेरे पास में यहाँ पे एक एरे है, एरे ऑफ ऑब्जेक्ट, जैसे कि मैंने आपको सिखाया भी था पिछली कुछ वीडियोस में। उम्मीद करता हूं कि आप सब प्रैक्टिस भी करते हुए चल रहे होंगे सारी चीजों का। तो यहाँ पे अब क्या है कि मैंने एक कॉन्स्ट लिया, कॉन्स्ट में मैंने डेटा Table, जो आपका Table डेटा करके मैंने बनाया, एरे है, एरे के बाद में ऑब्जेक्ट्स मैंने डिफाइन कर दिए यहाँ पे आईडी 1 2 3, ओके, सबके नाम रख लिए, एज ले लिए, यहाँ लोकेशन ले ली मैंने। अब ये मेरे पास में क्या हो गया, डेटा हो गया। मानिए ये मेरा एपीआई का डेटा है। अब इस चीज को हमें किसमें, Table के फॉर्मेट में दिखाना है, तो Table में कैसे दिखा सकते हैं आप। तो मैं यहाँ क्या करता हूँ, एक डिव लेता हूँ, डिव के बाद एक Table ले लेते हैं, जैसे कि जो टैग हमें मिलता है एचटीएमएल का वो, एंड then इसके बाद है आपका Table हेड, टीआर लेंगे हम यहाँ पे। अब टीआर के बाद में यहाँ पे टीएच बनाना होता है जो कि हेडिंग होती है हमारी। सबसे पहले आईडी हो जाएगी आपकी यहाँ पे, ठीक है, एंड then इसके बाद में यहाँ पे आप लेंगे टीएच, अगेन नेम हो जाएगा आपका, यहाँ पे क्लिक करेंगे अगेन, नेक्स्ट है आपका यहाँ पे एज और फिर है आपका यहाँ पे लोकेशन। ये हमारे क्या हो गया, Table का पार्ट हो गया। अगर मैं इतनी चीज को सेव करूं अभी और सेव करने के बाद यहाँ चले तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा आईडी, नेम, एज आपको विजिबल हो भी रहा है। ओके, अभी कोई हम Bootstrap यूज नहीं कर रहे, मैं पहले आपको नॉर्मल में दिखा रहा हूं कि नॉर्मल में होगा कैसे, क्योंकि इसके बाद जब मैं आपको Bootstrap अभी यूज करके दिखाऊंगा तो बहुत सिंपल हो जाएगा वो, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या है कि टी बॉडी लेंगे हम, टी बॉडी के बाद में अब जितनी भी चीज बनेगी ना वो लूप में बनेगी, it means कि डायनेमिक बनेगी। मानिए जो Table डेटा है ना हमारे पास, इसका ही लूप चलाना है हमें, तो यहाँ कैसे लूप चलेगा आपका, सबसे पहले आपका कर्ली ब्रेसेस आएगा, फिर आपका Table डेटा आएगा, डॉट मैप लगाइएगा आप, then इसके बाद में पैराथेंसिस, सेम अगेन एक पैरामीटर लेना होगा हमें डेटा नाम का, एरो फंक्शन, then पैराथेंसिस, ठीक है। अब ये चीज हमने ले ली। अब इसके बाद में टीआर लेंगे हम, ठीक है, टीआर हमारा एक रो बनाने के लिए, और टीआर के ऊपर ही हमें की रखना पड़ेगा, ठीक है। अगर हम की नहीं रखेंगे तो क्या होगा, देखिए मैं अभी की को नहीं रखता हूं, अभी उससे पहले मैं क्या करता हूं, यहाँ पे टीडी बना देता हूं। मानिए एक टीडी है हमारा ये, इस टीडी पे सबसे पहले क्या प्रिंट होगा हमारा, यहाँ पे डेटा डॉट आईडी हो गया, ठीक है। इसी को मैं करूंगा कॉपी, पेस्ट कर लूंगा यहाँ पे 4 टाइम्स। अब 4 टाइम्स के बाद में यहाँ पे क्या आ जाएगा, आपका नेम आ जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आ जाएगा आपका एज, ओके, लोकेशन। इतनी चीज आ गई हमारी। ये क्या हुआ, ये हुआ हमारा डायनेमिक कि हमने मैपिंग कर दी किसके थ्रू, हमने जो आपका Table डेटा है उसमें से सारी चीजों को निकाला किसमें, डेटा में, फर्स्ट पैरामीटर के अंदर, एंड then हमने उसको प्रिंट करवा दिया, ये डायनेमिक बनता रहेगा। इतनी चीज को सेव करने के बाद चलेंगे ब्राउजर पे, एंड ब्राउजर पे आने के बाद आप देखेंगे, देखिए वन टू थ्री सारा कुछ डेटा आपका प्रिंट भी हो रहा है अच्छे तरीके से, कोई इश्यू नहीं है। बट आप यहाँ पे देखेंगे वार्निंग हमें मिल रही है यहाँ पे। अब ये यूनिक की जो मैंने आपको पिछली कुछ वीडियो में समझाया भी था कि हमें की इंडेक्स देना बहुत जरूरी होता है, ठीक है, जिससे कि आपका डॉम पता लगा सके जब वो वर्चुअल डॉम में काम करता है, जिससे पता लगा सकता है वो कि कौन सा एलिमेंट किस नंबर पे है। तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा कि की डिफाइन करना पड़ेगा, और जैसे ही हम की डिफाइन करेंगे तो हमारा एरर चला जाएगा। देखिए यहाँ पे मैंने क्या करा, जो आईडी हमने डिफाइन कर रखी है अपने एरे ऑफ ऑब्जेक्ट में, यहाँ पे इसी का यूज कर रहा हूं मैं यहाँ पे आपका उसको एक नंबर, यूनिक नंबर देने के लिए, वो विजिबल नहीं होगा हमारा। देखिए मैं करता हूं यहाँ पे सेव, एंड सेव करने के बाद यहाँ चलेंगे तो यहाँ पे आता हूं मैं, अब करता हूं रिफ्रेश एक बार, तो देखिए यहाँ पे जा चुका है हमारा एरर। अब आप सोचेंगे बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन होगा कि वो दिखेगा भी जो हमने वहां पे रखा है, नहीं, वो नहीं दिखेगा। यहाँ पे आप देखेंगे टीआर पे नहीं है, इस वाले टीआर पे भी नहीं है, इस वाले पे भी नहीं है, क्योंकि वो डॉम के लिए है। डॉम को वो यूनिक एक नंबर प्रोवाइड करा रहा है कि जिससे कि वो एलिमेंट का पता लगा सके कि यूनिक एक नंबर है उसके पास में, ठीक है। तो इसलिए होती है ये चीजें। तो देखा आपने कि मैप के साथ में कैसे करना है Table को, ठीक है, Bootstrap की Table को। अब ये Bootstrap की Table रिएक्ट की Table में कैसे कन्वर्ट होगा, React Bootstrap आप लिखेंगे, ठीक है। यहां पे आ जाएंगे आप पहले वाली वेबसाइट पे, यहां पे आने के बाद में गेट स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। यहां पे क्लिक करने के बाद में आपको सबसे पहले ये इंस्टॉल कर लेना है, यहां से करना है कॉपी। कॉपी करने के बाद आप आएंगे यहाँ पे, यहाँ पे टर्मिनल में आने के बाद में सबसे पहले आप क्या करेंगे, मैं इसको रिमूव करता हूं, एक नया लेते हैं हम, यहाँ पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद में आप देखेंगे यहाँ पे जो कमांड है ना, वो दो कमांड है। पहला npm install react bootstrap, फिर स्पेस दिया है उन्होंने, और स्पेस देने के बाद में यहाँ पे Bootstrap भी है। तो दोनों के दोनों हम यहाँ पे एक साथ में इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके बाद में भी कुछ और होता तो हम यहाँ पे आगे स्पेस देके लिख सकते थे, ठीक है। तो ये चीज तो हमने पिछली वीडियोस में इंस्टॉल कर ली थी, ओके। अगर जिसने नहीं करी है वो इंस्टॉल कर ले। इंस्टॉल करने के बाद में आपको यहाँ पे सीएसएस का यहाँ पे आपको लिंक लगाना होगा। कैसे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना होगा आपको यहाँ पे वेबसाइट पे आने के बाद। वेबसाइट पे आने के बाद आप देखेंगे स्टाइल शीट। जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था, लिंक वाले को आप रिकमेंड मत करिएगा क्योंकि ये लाइव चलता है। It means कि आपका हमेशा इंटरनेट होना चाहिए तभी जाके आपकी ये सीएसएस वर्क करेगी। बट हम क्या रिकमेंड करते हैं कि यहां से नोड मॉड्यूल के अंदर से हमारी सीएसएस चीजें आए। तो जो सीएसएस है, इस सीएसएस को आपको करना होगा इंपोर्ट, तो करेंगे कॉपी, चलेंगे यहां पे हम वापस से हमारी फाइल पे, index.js जो फाइल होती है यहां पे हम इसको हमेशा कॉल करवाते हैं, यहां पे जो मैंने लिखा हुआ है, ठीक है। क्यों करवाते हैं हम यहाँ पे इसको कॉल, क्योंकि जिससे कि हम ग्लोबली जितनी भी रिएक्ट की ऐप है हमारी पूरी, उसके अंदर हम पूरी की पूरी सीएसएस को एक्सेस कर सकें Bootstrap की, ओके। तो यहां पे हम इस चीज को कॉल करवा देंगे, सिंपल। अब इसके बाद में चलते हैं वापस वेबसाइट पे। अब आपको Bootstrap का जो Table है रिएक्ट वाले का कंपोनेंट, वो यूज करना है, तो कंपोनेंट्स पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आप आएंगे यहाँ पे Table पे, ठीक है। Table पे आने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स इन्होंने दिए हैं कि Table कैसा बनेगा, कैसे यूज करके, यहाँ पे Table को यूज करके, और Table कैसे इंपोर्ट करनी है कुछ इस तरीके से। सिंपल आपको क्या करना है, कर लेंगे कॉपी। कॉपी करने के बाद चलेंगे यहाँ पे, इसको मैं बंद कर देता हूं, यहां चलेंगे, ठीक है।
इंपोर्ट कर दिया मैंने Table. आप Table का टी देखेंगे कैपिटल है यहाँ पे। ओके, अब क्या करना होगा हमें, हम क्या करेंगे, ये सारी चीजें सेम रहेंगी, इसको कुछ चेंज नहीं करना आपको, बस यहाँ पे आपको टी कैपिटल हो जाएगा। देखिए जैसे ही टी कैपिटल करा उसका रंग चेंज हो गया, it means कि कंपोनेंट बन गया वो आपका। अगर मैं इतनी चीज को करूंगा सेव, अभी सेव करने के बाद आपको आउटपुट दिखाऊं तो देखिए अभी से ही आपको यहाँ पे सारी चीजें दिख रही होंगी। देखिए Table डिजाइन हो चुका है। अगर मैं इतनी चीज को दिखाऊं तो देखिए सारी के सारी सीएसएस आपको दिख रही होगी, Table डॉट एस सीएसएस जो कि Bootstrap की है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे आ चुकी है। कैसे? क्योंकि हमने वहां पे इंडेक्स डॉट जेएस के ऊपर सीएसएस कॉल करवा ली और हमारा React Bootstrap को इंस्टॉल कर लिया एनपीएम के थ्रू। ओके, अब इसके अंदर बहुत सारी चीजें हमें देखने को मिलती हैं। यहाँ पे स्ट्रिप अगर लगाना है आप तो यहाँ से कॉपी करेंगे, कॉपी करने के बाद यहाँ लगाएंगे आप, यहाँ करूंगा मैं पेस्ट, करेंगे सेव एंड सेव करने के बाद चलेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए आपका इवन ऑड के केस में आपको यहाँ पे कलर फिल होते हुए दिख रहा होगा हमारी रो के ऊपर। ओके, इसके बाद में अगर आप बॉर्डर चाहते हैं या होवर चाहते हैं तो दोनों को आप ले सकते हैं। मैं करूंगा कॉपी, कॉपी करने के बाद चलेंगे यहाँ पे, करूंगा मैं पेस्ट, करूंगा मैं सेव एंड सेव करने के बाद चलेंगे यहाँ पे, तो देखिए अब मैं जब होवर करूंगा ना तो यहाँ पे आपको होवर होते हुए दिख भी रहा होगा। बाकियों पे इसलिए नहीं हो रहा होवर क्योंकि वो ऑलरेडी कलर फिल हो रखा है उनके बैकग्राउंड के रो में। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये भी चल रहा है आपका, और यहाँ पे बॉर्डर भी आपको चारों तरफ से दिख रहा होगा। ठीक है, अब इसके बाद में स्क्रॉल डाउन करने के बाद में स्मॉल Table चाहिए आपको, तो यहाँ पे साइज लगा सकते हैं आप। साइज भी इन्होंने दे रखा है कि साइज का पैरामीटर कैसे पास करना है, साइज लिखिए, then उसके अंदर एसएम कर दीजिए, सिंपल, तो आपका Table स्मॉल हो जाएगा। अगर आपको करना है यहाँ पे कॉपी करिए, ठीक है, कॉपी करने के बाद यहाँ पेस्ट करिए, करेंगे सेव, चलेंगे यहाँ से वापस, तो देखिए छोटा हो गया हमारा Table, आप देख रहे हैं। इसके बाद में नेक्स्ट स्क्रॉल डाउन करते हैं और नीचे, तो यहाँ पे वेरिएंट भी हमारे पास में मिलते हैं कि वेरिएंट डार्क करना है या कैसे। तो मानिए अगर मेरे को डार्क करना होता तो मैं सिंपल कॉपी करता इसको और यहाँ यूज कर लेता कि डार्क मेरे को चाहिए अपना Table. करूंगा मैं सेव एंड सेव करने के बाद यहाँ चलूंगा तो देखिए पूरा का पूरा Table मेरा यहाँ पे डार्क मोड में आ चुका है और देखिए कैसा लुक दिख रहा है इसका। ठीक है, तो ये भी आप यूज कर सकते हैं। इसके बाद आएंगे स्क्रॉल डाउन करने के बाद नीचे यहाँ पे, ये मैंने आपको करके दिखा दिया कि आपका एक के बाद एक कलर फिल हो जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे कि आपका यहाँ पे स्ट्रिप आपका कॉल, ओके, it means कि कॉलम जो है उसको भी कर सकते हैं आप। तो यहाँ पे मैं इसको करता हूं कॉपी और जितनी भी मैंने ये चीज लगाई है इसको रिमूव कर देता हूं, केवल इसी को लगाते हैं अभी, ठीक है, क्योंकि हम टेस्ट कर रहे हैं वन बाय वन की हमारी वो जो चीजें ये दे रहे हैं, प्रोवाइड करा रहे हैं, वो कैसा दिखेगा। तो यहाँ देखिए आपका यहाँ पे कॉलम के अंदर भी यहाँ पे कलर फिल हो रहा है। It means कि पहले को छोड़ा इन्होंने, सेकंड पे कर दिया, थर्ड पे नहीं है, फोर्थ पे है, तो कैसा लुक आ रहा है आप देख रहे हैं यहाँ पे। तो ये भी आप यूज कर सकते हैं यहाँ पे। इसके बाद आपको responsive करना है, मानिए ये जो स्क्रॉल बार इन्होंने दे रखा है कुछ इस तरीके से, तो आपको क्या करना होगा, बस responsive क्लास पास कर दीजिए। तो यहाँ पे चलेंगे, इसको कॉपी करके यहाँ responsive पास कर दीजिए, करेंगे सेव, यहाँ पे आएंगे वापस, तो ये देखिए इसको मैं अगर छोटा कर दूं तो देखिए अभी ये चीज चल नहीं रही है, बट यहाँ पे आप देखेंगे मल्टीपल, अगर मैं क्या करता हूं यहाँ पे अगर मैं इसको कॉपी कर दूं और कॉपी करने के बाद में यहाँ पे मल्टीपल हेड्स बना दूं तो वो वहां पे आपका responsive हो जाएगा, जो कि मैंने अपनी Bootstrap वाली सीरीज में ऑलरेडी करके दिखाया भी है आप सबको, ठीक है। तो वहां जाके आप देख सकते हैं चीजें कैसे चल रही हैं, ब्रेकडाउन कैसे करनी है, ये सारी चीजें वहां पे मैंने कवर कर रखी हैं, आप देख लें वहां से, ठीक है।
तो ये है आपका React Table का, आपका Bootstrap का कि किस तरीके से चीजें चलती हैं गाइस। उम्मीद करता हूं कि चीजें समझ में आ रही होंगी। अगर आप लॉजिकल कुछ चीज प्रिंट करवाना चाहते हैं तो वो भी हो सकता है यहाँ पे। कैसे, मानिए कि मेरे पास में यहाँ पे एज ट्वेंटी फाइव कर लेते हैं या थर्टी कर लेते हैं, मानिए ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो आपको इसकी कंडीशन बनानी है कि ट्वेंटी फाइव वाली जो भी एज है वो ही प्रिंट हो हमारे Table के अंदर। तो आपको क्या करना होगा, कुछ नहीं, आप सिंपल सा एक काम कर सकते हैं। यहाँ पे जो डेटा है आपका, डेटा में इज इक्वल टू एज लेंगे आप, is equal to is equal to, ठीक है, आपकी एज ट्वेंटी फाइव होगी, ठीक है। ट्वेंटी फाइव के बाद में आप क्वेश्चन मार्क लगाएंगे, उसके बाद में वापस नीचे आएंगे और यहां कर देंगे नल। ये देखिए सिंपल सा टर्नरी ऑपरेटर मैंने यहाँ पे यूज कर लिया कि इट मींस कि जो डेटा डॉट एज है वो 25 हो तभी ये बने। तो सिंपल हम क्या करेंगे, करेंगे सेव, एंड सेव करने के बाद आप देखेंगे, देखिए दो रो आ गई हमारे यहाँ पे। तो कुछ इस तरीके से आप मैप फंक्शन के अंदर भी कंडीशन लगा के अपने डेटा को मैनिपुलेट कर सकते हैं और अच्छे तरीके से, ठीक है। तो ये वाला सिनारियो भी आप समझ गए कि कंडीशन कैसे बनेगा। तो ये है आपका React Bootstrap का Table गाइस। उम्मीद करता हूं कि चीजें आपको समझ में आई होंगी जो मैंने इस वीडियो के अंदर बताई हैं। अगर नहीं समझ में आई है तो कमेंट करके अपने डाउट को आप पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं क्या पढ़ाने वाला हूं वो एक बार देख लेते हैं पहले। सो गाइस नेक्स्ट वाले पार्ट में हम देखेंगे नेस्टेड मैप फंक्शन के बारे में कि किस तरीके से मैप को नेस्टेड के रूप में यूज करना चाहिए theory and practical guys. Thanks for watching this video. जब के लिए till then bye bye guys.